हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब। सो, आज की वीडियो हम बात करेंगे अलर्ट्स के बारे में। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी एक, उसमें भी काफ़ी सारे डाउट्स थे एंड उसके बाद भी हमने काफ़ी सारे चेंजेस करे अलर्ट्स के लिए। एंड अब जो जून है, नया मंथ स्टार्ट हुआ है, सो इसमें अब न्यू अलर्ट्स हम ऐड कर दिए हैं और एकदम कम अलर्ट्स आएंगे एंड ये बेस्ट अलर्ट्स हो सकते हैं। सो, इस वीडियो के अंदर मैं बताना चाहूँगा आपको किस तरह से हम इसमें बेस्ट यूज़ कर सकते हैं, कैसे हम इन अलर्ट्स को अच्छे से देख सकते हैं, क्या क्या हमारा व्यू होना चाहिए, पूरा ए टू जेड में डिस्कस करूंगा कि इसमें बेस्ट हमारा क्या तरीका होगा। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं कि जो हमारी मंथली टारगेट्स की शीट होती है ये मैंने अपडेट कर दी है जून की। एंड मई में भी काफ़ी सारे अच्छे टारगेट मिले थे आपको देखने को। मई में आप देखेंगे तो काफ़ी सारे अच्छे टारगेट्स मिल गए। और इसका एक्सेस के लिए आप गूगल फॉर्म में लिंक डाल दूंगा और जो वीडियो है वो मैं ऊपर आई बटन डाल देता हूँ, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सो जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा ये अलर्ट्स इस तरह से आए थे, अलर्ट्स अभी भी इसी तरह आएंगे, ठीक है। और पहले सबसे पहले मेन बात कि ये कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। आप इस चीज़ को मत सोचिएगा कि ये कोई बाय सेल रिकमेंडेशन है, ये बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। ये अलर्ट्स एक आपको एक हेल्प कर सकते हैं आपके व्यू के लिए कि आपका जो व्यू है वो किस तरह से बन रहा है, ठीक है। ये अलर्ट्स कैसे यूज कर सकते हैं मैं आपको तरीका बताता हूँ, ये कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। और इसके बाद हम इसमें कैसे कैसे यूज कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं अलर्ट्स पे ले चलता हूँ आपको, एक अलर्ट्स का आपको मैं बताता हूँ कि ये एक अलर्ट है, इस तरह से अलर्ट्स आएंगे, ठीक है। मैं आपको पूरा मार्क करके बताता हूँ। जैसे समझ लीजिए ये पोजिशनल सी है, तो ये सारे अलर्ट्स मेनली जो होंगे ये हमारे लिए पोजिशनल ही होंगे, ठीक है। ये आप पोजिशनल ही लेके चलिए। अब जैसे रिजल्ट आने वाला है इलेक्शन का, तो अभी दो दिन काम करना काफ़ी मुश्किल है, ठीक है। इस टाइम पे काम करना हमें खुद में नहीं पता कि कहाँ से मूव कौन सा है, वॉलेटाइल रहेगी मार्केट, तो इस टाइम पे आप पोजिशनल काम करेंगे नहीं करना चाहिए, ठीक है। इंटरडे काम करना चाहिए नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से। आपको खुद को नहीं पता कि इसमें क्या ऊपर नीचे हो जाए, क्योंकि स्टॉक ऑप्शन के लॉट साइज भी डिफर होते हैं और पोजीशन बनाने के बाद अच्छा मूव भी मिल सकता है। ऐसा नहीं है कि आपको लॉस ही हो, अच्छा प्रॉफिट भी हो सकता है, चांसेस हो सकता है कि आपका एक अच्छे साइज Jackpot लग जाए, लेकिन मोस्टली जो होता है इसमें बहुत रिस्क रहेगा और रिस्क जहाँ पर होता है वहाँ पर हमारा रिवॉर्ड भी मैच करना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो अभी दो दिन अवॉइड करके मार्केट को सेटल होने दीजिए, उसके बाद इन अलर्ट्स को बेस्ट यूज करिएगा। तो ये वैसे तो ये पोजिशनल अलर्ट्स है, ठीक है, ये बनाए पोजिशनल के लिए है और ये इंटरडे में भी आपको टारगेट मिल सकते हैं, ठीक। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि पोजिशनल सी मतलब सी मीन्स कॉल, ठीक है, call side, call side means up side, ठीक है। अब ये जो अलर्ट है, अब ये एक लेवल होता है, एक रेजिस्टेंस लेवल होता है। ये अलर्ट तब एक्टिव होता है जब ये रेजिस्टेंस हमें ब्रेक कर दे और ये यहाँ से चांसेस बनते हैं इसके ऊपर जाने के। चांसेस यहाँ पर होते कितने हैं, एट्टी परसेंट चांस होते हैं कि ये अभी भी ट्रेंड को कंटिन्यू करे और ट्वेंटी परसेंट चांस होते हैं कि ये ट्रेंड से वापस नीचे आ जाए, ठीक है। तो अब आप कैसे यूज कर सकते हैं, अब जैसे देखिए हमने इसमें सिंबल डाला है भारती एयरटेल, ठीक है, ये प्रीवियस डे क्लोज है, ये लास्ट डे क्लोज है, आप इतना इस पर इतना ध्यान मत दीजिएगा। ये Strike Price दी है इसलिए हमने यहाँ पे क्लोज कर रखा है कि एटीएम की Strike Price आ जाए, ठीक है।
अब लास्ट क्लोजिंग डालेंगे इस हिसाब से, आज अगर फाइव परसेंट अप हो गया या टू परसेंट अप हो गया तो ये जो एटीएम है ये चेंज हो जाती है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए क्योंकि ये अब आईटीएम बन जाएगी, ठीक है। आपको पता होगा ओटीएम, एटीएम और आईटीएम, ठीक है, ये बेसिक होते हैं जो एकदम मैं फ्रेश बिगनर्स के लिए वीडियो बना रहा हूँ, पूरी बिगनर्स से एडवांस। तो OTM out of the money होता है, ठीक है, इसमें आउट ऑफ द मनी नहीं है, इसमें हम एटीएम और आईटीएम इंक्लूड कर रहा है, ठीक है। और आप देखेंगे तो इसका प्राइस अगर आप आ रहा है seventeen point four five, seventeen point four five ATM price आ रहा है। तो अब आपका इसका लॉट साइज जो भी हो, आप उससे मल्टीप्लाई करके आप देखिए इसका प्रीमियम कितना बैठ रहा है। अगर इसका प्रीमियम हाई बैठ रहा है तो आप इसमें ओटीएम में काम कर सकते हैं, ठीक है। कोई बात से रिकमेंडेशन नहीं है, मैं बताना चाह रहा हूँ कि ये हमने इसलिए रखा हुआ है एटीएम का, जिससे कि ये एटीएम का एक प्राइस आपको एक अलर्ट मिल जाए कि एटीएम का प्राइस ये चल रहा है और एटीएम में इतना टारगेट आपका आ जाना चाहिए, कैलकुलेशन के हिसाब से इतना टारगेट आपका आ जाना चाहिए, ठीक है। आने को ये डबल भी हो सकता है, ट्रिपल भी हो सकता है, फाइव टाइम्स हो सकता है, ठीक है, लेकिन मिनिमम टारगेट इतना तो आना चाहिए। अब इतना टारगेट आना चाहिए तो इतना स्टॉप लॉस भी रखना ही चाहिए, ठीक है। वन इस टू वन का स्टॉप लॉस इसमें बेस्ट रहता है, ओके। और मैं कह रहा हूँ वन इस टू वन तो इसमें मिलना ही चाहिए, क्योंकि चांसेस होते हैं कि वन इस टू टू तो आपका हाथ के हाथ ही मिल जाए दो दिन में, तीन दिन में, ठीक। और अगर आपको सेफ चलना है और ज़्यादा सेफ, तो आप ओटीएम ट्राई करिए, ठीक है, कि हाँ ये एटीएम आया है, अब थर्टीन हंड्रेड नाइन्टी की कॉल दिखा रहे हैं इसमें, ओके। तो आप देख सकते हो कि फोर्टीन फिफ्टी क्या चल रहा है, ठीक है, इसका प्रीमियम क्या चल रहा है, इसके हिसाब से आप अपनी एंट्री प्लान कर सकते हो। आप बहुत सारी स्ट्रेटजीज प्लान कर सकते हो। सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप इसमें सारी, बहुत सारी strategy प्लान कर सकते हो। जैसे अगर ये आपको दिख रहा है कि अपसाइड जाना है, तो वहाँ पर आप अपनी कोई भी strategy आप हैच करके बनाते हो या फ्यूचर बाय करते हो और पुट बाय करके फ्यूचर बाय कर लेते हो, मतलब जो भी आप हैच बनाते हो, आप कॉल के साथ जो हैच बनाओ, बुल बियर बनाओ, कुछ भी आप स्प्रेड बनाओ, कुछ भी आप इसमें strategy, बहुत सारी स्ट्रेटजीज है, वो समझाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। जो भी आपके पास है आप इसमें एक वो strategy अप्लाई कर सकते हो अपने हिसाब से कि हाँ इस लेवल के नीचे जाएगा तो मेरा स्टॉप लॉस छोटा हो जाएगा। तो यहाँ से आप देखिए कितना अच्छा बेनिफिट हो सकता है कि एक लेवल आपको बन जाएगा और उस लेवल के बाद जब भी अलर्ट आए तो इस लेवल के नीचे जाना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, यहाँ से ट्रेंड कंटिन्यू बन सकता है। एट्टी परसेंट चांस होते हैं, ट्वेंटी परसेंट चांसेस इसके फेल के होने के भी होते हैं। ऐसे ही सी कॉल साइड होता है और पुट साइड पी लिखा आएगा, तो ठीक है, ये कॉल साइड का हो गया और ये पुट साइड का भी ऊपर नीचे होगा कहीं, तो आपको मिल जाएगा। और ये आपके प्राइस बताया एटीएम, इसलिए बताया कि एटीएम का प्रीमियम फाइव पॉइंट सिक्स, इसका लॉट साइज फाइव थाउजेंड है मे बी मदरसन का, तो आप इसका देखिए five thousand five, twenty six thousand के आसपास का ये प्रीमियम हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड प्लस। तो ये ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड प्लस प्रीमियम आपको सूट करता है, वैसे तो मीडियम है ये, मैं ज़्यादा से हाई नहीं बोलूँगा ज़्यादा लो नहीं बोलूँगा। तो ये चीज़ आप देख सकते हो कि हाँ भाई ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड मुझे सूट करता है नहीं करता। अब आप कोई स्ट्रेटजी अपने आ सकते हो कि आप कैश में ले सकते हो उसे, ठीक है, कैश स्टॉक में काम कर सकते हो कि हाँ ये कैश में मैं यहाँ पर ले सकता हूँ, क्योंकि एक ट्रेंड बताता है आपको ये, ये अलर्ट जो है आपको ये ट्रेंड बता रहे हैं कि ये ट्रेंड बुलिश है या बियरिश है, ठीक है। सब अगर हमें ये पता लग जाता है कि कोई स्टॉक बुलिश है और बियरिश है तो वो बेस्ट है। और ये इसलिए प्राइस आप कहेंगे कि फिर प्राइस क्यों डाला है, ये प्राइस इसलिए डाला है कि जो बाई चांस जॉब पे होते हैं या कुछ होते हैं तो उन्हें थोड़ा जल्दी हेल्प मिल जाए देखने को, और वर्किंग पीपल के लिए कि हाँ यहाँ से कुछ हेल्प मिल जाए कि ये अलर्ट्स का ऑप्शन क्या चल रहा है और क्या नहीं चल रहा है, इस प्राइस पे मिल रहा है। और आप देखोगे अब वन इस टू वन का आपको मैं बता दिया, risk reward one is to one रखोगे तो आपको एक तरह से आपका लॉस भी डिफाइन हो जाएगा, ठीक है। हमारा लॉस डिफाइन हो गया, हमारा टारगेट हमें पता लग गया, ठीक है, हमारा रिस्क हमें पता लग गया। तो मतलब ये सब चीजें आपको देखनी पड़ेगी और ये सब चीजें कैलकुलेट करनी ही पड़ेगी, उसके बाद ही कोई स्टॉक में आप एंट्री देख सकते हो। ये सब चीजें बेसिक होती हैं, ये एंट्री लेने पहले आपको सोचना चाहिए। साथ में आपको मैं इसका बताऊं, जो पोजिशनल होती है, पोजिशनल का मतलब क्या होता है कि जो महीने में एक मंथ, जैसे जून स्टार्ट हुआ है, ठीक है, मैं आपको बता दूं अच्छे से, ये एक तारीख से लेके आपका तीस तारीख का दिन होते हैं, ठीक है। अब जो ये टाइम होता है, ये एक दो तीन चार, ये डेट्स हैं, ठीक है। अब ये जो पोजिशनल का फिफ्टीन डेज का होता है ना, फिफ्टीन डेज, वन से फिफ्टीन और ये थर्टी डेज, ठीक है। अब इसके अंदर जो चांसेस होते हैं पोजिशनल के ज़्यादा अच्छे होते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक अच्छा टाइम पीरियड होता है हमारे पास, ऑप्शन के अंदर डिके भी हमारा कम होता है और एक बड़ा मूव देखने को मिलने के चांसेस होते हैं। ऐसा नहीं है कि मूव इसमें नहीं मिलते, मूव इसमें मिल जाते हैं, लेकिन वन टू फिफ्टीन के अंदर पोजिशनल में काफी अच्छे टारगेट मिलते हैं। स्टार्टिंग के डेज ज्यादा क्रूशियल रहते हैं, मतलब वन टू फाइव काफी अच्छे दिन होते हैं एक पोजिशनल ट्रेड प्लान करने के लिए मेरे हिसाब से, ठीक है। और यहाँ पर आपको थोड़ा प्रीमियम सस्ता मिलता है, यहाँ पर आपको प्रीमियम थोड़ा सस्ता मिलेगा फिफ्टीन थर्टी, लेकिन इसमें थोड़े से चांसेस है ना आपके थोड़े कम हो जाते हैं, क्योंकि डिके थोड़ा स्पीड से होने लग जाता है और मूव इसमें मिल जाएंगे आपको। आपको नहीं पता, किसी को नहीं पता कि एक दिन के अंदर मार्केट कहाँ से कहाँ जाए, स्टॉक कहाँ से कहाँ जाए। आने को फाइव से टेन परसेंट भी स्टॉक एक दिन में आता है, ट्वेंटी परसेंट भी आ जाए, कोई आपको कुछ नहीं, आप अंदाजा लगा सकते हैं इसमें क्या है। तो लेकिन जो चांसेस हम प्रोबेबिलिटी काम करते हैं तो हमारे चांसेस जो होते हैं वो वन टू फिफ्टीन डेज के अंदर पोजिशन के लिए ज़्यादा बेस्ट रहते हैं। अब ये आपके अलर्ट आए, ये एक्सपायरी से दो दिन पहले आए, तो आप इस एक्सपायरी में काम करेंगे या फिर आप नेक्स्ट एक्सपायरी में काम करेंगे, जैसे जुलाई में जाएंगे आप, तो ये चीज़ें आपको खुद देखनी पड़ेगी। ऐसा एकदम रोबोट बॉट नहीं बनना कि हाँ बस ये अलर्ट आ गया और ये ही हमें ले लिया। ये सब अलर्ट सिर्फ और सिर्फ आपके कंफर्मेशन के लिए है, आप काफ़ी सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे ये तो पुराने अलर्ट्स हो गए होंगे, मैं आपको दिखाता, जैसे आर ए सी वगैरह के अलर्ट्स आए और कोई सी भी आपकी कॉल चल रही हो, आर ए सी।
सिक्स हंड्रेड की कॉल ले लेते हैं, एक, एक एग्जांपल लेते हैं जून की सिक्स हंड्रेड की कॉल, ठीक है। आप इसमें बना के टाइम फ्रेम पर यूज करिए, कैसे यूज करिए। एक आप देखिए फोर्टीन पॉइंट इसका पीएम चल रहा है। अब इंडिकेटर आपका सपोर्ट नहीं कर रहा, आपको ऐसे इंडिकेटर लगा सकते हैं आप कि यहाँ पे कौन सा मूव मिल देखने को मिल रहा है, कोई से भी कहीं भी, क्योंकि और उसके बाद आप देखिए कि यहाँ पे आप प्लान करके वन टू वन का रखेंगे, चार्ट क्या बोल रहा है, पैटर्न क्या बोल रहा है, ये सब आपको ही समझना पड़ेगा, ठीक है। इन अलर्ट्स का काम है सिर्फ आपको देखना बताना कि हाँ कौन सा ट्रेंड चल रहा है। तो आप समझ सकते हो कि अगर सी आए तो एक अप ट्रेंड में है स्टॉक, अगर पुट आए तो एक तरह से वो डाउन ट्रेंड में है स्टॉक। चांसेस आपको मैं बता दिए कि इतने इतने चांसेस इसमें रह सकते हैं, ठीक है। इसके सिवा कुछ मेरे ख्याल से और डाउट्स आपको नहीं होना चाहिए कि आप कैसे कर सकते हैं। और एक दो चीजें आपको और सोचनी चाहिए कि हाँ अगर लगातार आपको दिख रहा है कोई एक ही सेक्टर के स्टॉक आ रहे हैं तो ये भी एक अच्छी बात होती है कि ये सेक्टर बुलिश हो सकता है, ठीक है। nifty को थोड़ा नजर में रखिए कि हाँ कैसे है। अब पता है आपको रिजल्ट आने वाले हैं, अडानी एंटरप्राइज देखिए आया था, अडानी एंटरप्राइज यहाँ से बहुत अच्छा मूव दिया है और ये मई के लास्ट में मूव दे के गया है। तो ऐसे स्टॉक आएंगे, मैंने बताया कि इसमें टारगेट आपके फाइव एक्स सिक्स एक्स भी हो जाए कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और किस तरह आपको काम करना है किस तरह नहीं, वो सब आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। एमसीएक्स भी आ रहा है, एमसीएक्स भी देखिए अच्छी खासी गिरा है, उसमें अच्छी गिरावट देखने को मिली है, ठीक है। A B R F L तो हमने बताया था। तो काफी सारी चीजें मैं अपडेट करता रहूंगा। वीडियो आपको पसंद है प्लीज लाइक कर दीजिएगा। अभी मुझे तीन चार चीजें और इसमें अपडेट करनी है, मैं धीरे धीरे बताऊंगा। मंथली टारगेट्स मैंने अपडेट कर दी है, तो आप ये भी देख सकते हैं। और कोई भी आपको डाउट हो तो आप प्लीज कमेंट में बताइएगा, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में बता दीजिएगा। Thank you so much.